साथियों, हमारी हां कहा जाता है, मन के हारे हार, मन के जीते जीत, यानि हमारी संकल्प शक्ति, हमारी इच्छा शक्ति ही हमारा आगे का मार्द तै करती है. जो पहले ही हार मान लेता है, उसके सामने नए अवसर दूर दूर तक नजर नहीं आते हैं, लेकिन जो जीत के लिए निरंतर प्रयास करता है, एक दुसरे का साथ देते हुए है, आगे बढ़ता है, उसके सामने नए अवसर भी उतने ही जादा आते हैं और अवसर भी सामने चले आते हैं. साथियों, यह हमारी एक जुड़ता, यह एक साथ मिलकर बड़ी से बड़ी आपदा का सामना करना हुए हुए हमारी संकल्प शक्ति, यह हमारी इच्छा सक्ति, हमारी बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है, एक राष्ट के रूप में हमारी बहुत बड़ी ताकत है, मुसिबत की दवाई, मुसिबत की एक ही दवाई है, मुसिबत की दवाई मजबूती है, मुस्किल समयने हर बार भारत के डिटर्मिनेशन को अधिक स्ट्रेंदन किया है, एक नेशन के रूप में, देश वाष्यों के रिजॉल को उर्जा दी है, संकल्प को शक्ति दी है, यही भावना है, आज ICC के आपके मेंबर के चहरे पर भी, और देश वाष्यों के देहरे पर भी, मैं देख सकता हूं, मैं पढ़ सकता हूं, करोडों देश वाष्यों के प्रवाष्यों में, मैं एक नई आशा देख सकता हूं, नए अब इस बाद देख करता हूं, करोडों का संकट पूरी दुनिया में बना हुआ है, पूरी दुनिया इससे लड़ रही है, करोडों वारियस के साथ हमारा देश इस लड़ाई में जरा भी पीछे नहीं है, लेकिन इन सब के बीच, हर देश वासी है, अब इस संकल से भी भरा हुआ है, कि इस आपदा को इस आपदा को अउसर में परिवर्ति करना है, इससे हमें देश का बहुत बड़ा तरनिंग पॉइंट भी बना रहा है, यह टरनिंग पॉइंट क्या है? आत्म निर भर भारत, सेल्फ रिलाइंट इन्डिया, आत्म निर भरता का सेल्फ रिलाइंट का यह भाव, बरसों से हर भारतिय ने एक एस्पिरेशन की तरह जिया है, लेकिन फिर भी एक बड़ा काश, एक बड़ा काश, हर भारतिय के मन में रहा है, मस्तिष्क में रहा है, यह काश क्या है? काश हम मेडिकल एक्विप्मेंट के खेतर में हात्मंदिर बढ़ होते, काश हम डिफेंस मैं हात्मंदिर बढ़ होते, काश हम कोल और मिनराज के सेक्टर में हात्मंदिर बढ़ होते, काश हम edible oil में, fertilizers के खेत्र में हात्मंदिर बर होते हैं काश हम electronic manufacturing में हात्मंदिर बर होते काश हम solar panels, batteries और chip manufacturing में हात्मंदिर बर होते काश हम aviation sector में भी हात्मंदिर बर होते ऐसे कितने सारे कार्ष अंगिनत कार्ष हमेजा से हर भारतिये को जब जोड़ते रहे हैं चाथियों एक बहुत बड़ी बज़र रही है कि बीते पांच-छे वर्षों में देश की नीती और रिती में भारत की आत्मन निर्वरता का लक्ष सर्वो परी रहा है अब कोरोना क्राइसिस ने हमें इसकी गती और तेज करने का सबक दिया है इसी सबक से निकला है आत्मन निर्वर भारत अब्यान साथियों हम देखते हैं परिवार में भी संतान बेटा हो या बेटी अठारा बिश साल का हो जाता है तो माबाप उसे सबसे पहले कहते हैं कि अपने पैरों पर खड़े रहना सीखो हर परिवार में सुनाओगा आप जो मुझे सुन रहे समने सुनाओगा कि अठारा बिश साल की उमर में उनके माबाप में उनको कहा होगा कि बेटे बेटी अब अपने पैरों पर खड़े रहना सीखो एक तरह से आत्मा निर्भर भारत का पहला पाठ परिवार से ही शुरू होता है भारत को भी अपने पैरों पर ही खड़े होना होगा